आपको इंद्रा आवास योजना के तहट पैसा कब भुपतान कब हुआ था? 2012 में कितना मिला था? 30 जाए और कितना बकाय है आपका? 15 जाए इंद्रा गांदी आवास योजना जिसका नाम 2015 में बदल कर प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास योजना रखा दे इस योजना के अंतरगत ग्रामीन छित्रों में रहने वाले BPL काट धारकों को मकान बनाने के लिए कुछ राशी प्रधान की जाती है पहली किष्ट में 50,000 और दुसरी किष्ट में 20,000 राशी देने का प्रधान है लेकिन पटना के फुलवारी शरीफ प्रखंड के चलबिल्ली पंचायत के चलबिल्ली गाओं में 16 ऐसे परिवार हैं जिनका 4 सालों से दूसरे किष्ट के पैसे का भुगतान नहीं हुआ है समुदाए के लोगों ने महाजन से कर्ज लेके अपना कुछ मकान का काम तूरा किया जिसके वज़े से आज उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है आपको इंद्रावास योजना के अंतरगत पैसा कब मिलागा? 4 साल हो गया कितना पैसा मिला था आप लोग को? 50 मिला है 20 बाकियों तो माइडम बोले है कि ढाल दीजिए तो पैसा मिलेगा तो कारजा लेके उन्सूत कर लेके ता भी इस समय मिले नहीं कराई हूँ समय से रोज मांगने आता है पैसा वाला कि पैसा दीजिए हमको आप अपना मकान जो ढहलाई करवा ली वो कैसे करवाई है अभी नहीं करवा है पैसे नहीं है तो 30 अजार में कहां से होगा करकट चरा के छोड़े हुए हैं आप अधिकारी से मिली हैं कभी? तो उन लोगों का क्या कहना था उन लोग तो कुछ बोले वे नहीं कियें बोले कि अच्छा पास करवा देंगे मिल जाएगा घरवराइए नहीं कितने बार फोटो भी खीच करके ले गए हैं आपका कितने साल से बकाया है? दो हजार बारा में हमको मिला उसके बाद से एक भी पैसा नहीं मिला रोज और आए कि दो महिना के बाद मिलेगा तो फरवरी में मिलेगा तो सितंबर में मिलेगा आवी तक एक भी पैसा के मुआपजा नहीं हुआ है इसके वाज़े से आपको क्या-क्या दिक्कत हुई थे? भाईया जी पैसा लियें जिसका कर्जा लियें उसको तो कर्जा देना है ला कर्जा वाला तो नहीं मानेगा उत्वएबे करेगा दरवाजा पे आप महाजन से कर्जा लेते हैं? मेरे और मेरे समुदाय की ये मांग है कि जल से जल उनकी बकाया राशी को पूरा किया जाए वीडियो देखने वाले दर्शकों से हमारा अनुरोध है कि फुलवारी शरीफ प्रखंड के बीडियो के मोबाईल नंबर 9431-818002 पे कॉल करके दबाव बनाये और बदलाव लाने में हमारी मदद करें मैं आमिर फुलवारी शरीफ प्रखंड चलबिली गाउं से इंडिया अनहट के लिए कर दो